आज हम बनाने वाले हैं मिल्क और फ्रूट की custard recipe. Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel latest recipes at Sonam. यहाँ पे हमने लिया है हाफ़ के जी मिल्क। आप यहाँ पे गाढ़ा या पतला कैसा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हो। इसको हम एक उबाल आने तक बॉईल करेंगे। जब तक इसमें उबाल आता है हम अपना custard बना लेते हैं। एक कटोरी में मैं डालूँगी दो चम्मच custard powder. आप एक गिलास दूध में एक चम्मच के हिसाब से इसे ले सकते हो। अब हमने यहाँ पे लिया है रूम टेम्परेचर वाला दूध। आप यहाँ पे ठंडा दूध भी ले सकते हो, लेकिन याद रहे कि आप यहाँ पे गर्म दूध का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो इसमें लम्स रह जाएंगे और custard बेकार हो जाएगा। नॉर्मल या ठंडा दूध डालने पे लम्स ख़त्म हो जाते हैं और इस तरह की कंसल्टेंसी हम इसकी रखेंगे। मैंने यहाँ पे वेनिला फ्लेवर का custard यूज किया है। आप किसी भी फ्लेवर का जो आपको पसंद हो आप यूज कर सकते हो। इधर दूध में भी उबाल आ गई है। इसको हम थोड़ी देर के लिए चलाएंगे जिससे कि दूध इसमें नीचे चला जाए और थोड़ा-थोड़ा करते हुए हम इसमें हमारा custard का बैटर डाल देंगे। एक साथ हम बैटर को नहीं डालेंगे, नहीं तो ये कढ़ाई में नीचे बैठ जाएगा। तेज़ फ्लेम पे हम इसको लगातार करीब पाँच से सात मिनट के लिए चलाएंगे और पाँच सात मिनट में ही ये एकदम गाढ़ा हो जाता है। बहुत ज़्यादा हमें इसे गाढ़ा भी नहीं करना है, मीडियम सा रखेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद में भी custard थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। ये देखिए custard हमारा गाढ़ा होने लग गया है। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कटोरी चीनी। चीनी डालने के बाद हम इसको लगातार चलाएंगे जिससे कि चीनी दूध में जल्दी मिक्स हो जाए। चीनी डालने पर दूध थोड़ा सा पतला हो जाता है, इसलिए हम इसको दो से तीन मिनट के लिए और तेज़ फ्लेम पे ऐसे ही कुक करेंगे। तीन मिनट बाद दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। स्ट्रेचुला पे हम इस तरह से बैटर लेंगे और ये देखिए फिंगर की एकदम इस पर डार्क लाइन आ रही है, मतलब ये एकदम परफेक्ट कंसल्टेंसी है। यहाँ पे हमने लिए हैं कुछ फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इनको स्किप कर सकते हो। फ्रूट्स भी आप कोई भी ले सकते हो, लेकिन जिन फ्रूट्स के अंदर पानी रहता है वो आप ना लें, जैसे कि तरबूज, खरबूजा, संतरा, इन फ्रूट्सों को ना लें। जैसे ही custard नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा हम इसमें डाल देंगे अपने कटे हुए फ्रूट्स, एप्पल, बनाना, पोमीग्रेनेट। इन सभी को डालते हुए हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डाल देंगे अपने ड्राई फ्रूट्स।
अच्छी तरह से हम इनको मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया कंसल्टेंसी इसकी आई है। हमें सिर्फ इसी तरह का ये चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच केसर, ये भी यहाँ पे ऑप्शनल है। इसको हम ठंडा होने के लिए एक बड़े बाउल में डाल देंगे और करीब तीन घंटे के लिए इसको हम फ्रिज में रख देंगे। याद रखें, आप इसको फ्रीजर में ना रखें, सिर्फ फ्रिज में ही रखें तीन घंटे के लिए। तीन घंटे बाद custard एकदम ठंडा हो गया है। अब हम इसको बाउल में सर्व करेंगे। जब भी आपका कुछ हल्का मीठा खाने का मन हो तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान बनने वाली रेसिपी है, जो टेस्ट के साथ साथ बहुत हेल्दी भी होती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही latest recipes at Sonam channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ में। तब।